तो भाई फाइनली मैंने भी Hanu-Man देख ली। थिएटर में इसलिए नहीं देख पाया क्योंकि मेरे एग्जाम चल रहे थे, कंजूस नहीं हूं मैं। अब एंडिंग पर आए तो सबसे पहला सवाल यही है कि माइकल का क्या हुआ। तो होता कुछ यूं है कि माइकल हेलीकॉप्टर से ऊपर जाकर रुद्रमणि में एक आंख बंद करके झांकने ही वाला था, पर तभी उसे याद आता है कि उसे तो आंख बंद करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि वो तो पहले से ही काना है। एनीवेज माइकल अपनी बची खुची एक आंख से भी मणि में झांक नहीं पाता, क्योंकि उसके सामने हनुमंत आ जाता है एक गदा लेकर, जो कि पता नहीं कहाँ से आई उसके पास, और उसी से वो माइकल के हेलीकॉप्टर के टुकड़े कर देता है, जिसके बाद वो गदा फिर से पता नहीं कहाँ गायब हो गई। अब इस सीन को देखकर यही लगेगा कि माइकल का तो काम निपट गया, पर मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि अगर आप ध्यान दोगे तो प्रशांत वर्मा ने ये पिक्चर बनाने के लिए सुपर हीरो मूवीज को बहुत ही बढ़िया से स्टडी किया है। जैसे कि यहाँ पर पोलीगार जो कि एक गांव लेवल का थ्रेट है, फिर माइकल जो कि एक वर्ल्ड लेवल का थ्रेट है, एंड then असुराज जो कि यूनिवर्स लेवल के थ्रेट है। तो ये सब एक अच्छी सुपर हीरो मूवी की ही पहचान है। लेकिन इन सब के अलावा सुपर हीरो मूवीज में एक और चीज होती है, वहाँ विलेंस इतनी आसानी से नहीं मरते। तो प्रशांत वर्मा ने इस पर भी जरूर ध्यान दिया होगा, तभी इसकी एंडिंग ऐसी है। ऐसी से मेरा मतलब कि यहाँ माइकल को जलता हुआ दिखाया गया बस। और वैसे भी धमाके के बाद ये सब कहाँ गिरने वाले थे? हाँ, नदी में। एक और बात याद दिला दूं कि माइकल ने अपना मेगा मैन वाला सूट पहना हुआ था, जो कि उसे काफी ज्यादा प्रोटेक्शन देता है। तो मुझे लगता है कि माइकल का फेस बहुत ही बुरी तरह से जला होगा, बट अपने सूट की वजह से वो जिंदा बच गया एंड उस नदी में गिरकर सर्वाइव कर जाएगा। लेकिन दिमाग में फिर से खुजली हुई और सवाल आया कि रुद्रमणि का क्या हुआ। देखो, रुद्रमणि लॉर्ड Hanu-Man के एक ब्लड ड्रॉप से बनी थी, जो कि अपने यूजर को काफी सारी पावर्स देती थी, लेकिन काफी सारी लिमिटेशंस के साथ। जैसे कि वो मणि हमेशा साथ में होनी चाहिए, सूरज तेजी से चमकता हो और फिर उस मणि को सूरज के ठीक सामने रखकर देखना पड़ेगा, जिसमें से एक किरण निकलकर आंख पर पड़ेगी और तब मिलेंगी सुपर पावर्स। बट इसके लिए भी सूरज बादलों से ढका ना हो और रात में तो भूल ही जाओ पावर्स को। अब जैसे हर सुपर हीरो की कमजोरी होती है, वैसे ही ये हनुमंत की थी, कुछ ज्यादा ही थी, पर लास्ट में वो मणि टूट जाती है एंड जो ब्लड ड्रॉप उसमें थी वो सीधा अपने हीरो की आंख में जाकर गिरी। तो अब हम कह सकते हैं कि उसकी आंखों में खून उतर आया, लिटरली। इसके बाद हनुमंत उड़ने भी लगता है, जिसका मतलब है कि अब उसकी पावर्स बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी हैं एंड परमानेंटली उसी के पास रहेंगी। और जहां तक मुझे लगता है तो अब इसकी पावर्स रात में भी काम करेंगी, क्योंकि जब वो ब्लड ड्रॉप इसकी आंख में गिरती है तब ये एक पहाड़ी से गिर रहा था एंड वहां कहीं भी सूरज नहीं था, पर फिर भी वो उड़ने लगता है। तो हाँ, अब दिन रात सारा टाइम पावर्स काम करेंगी। अगर बाई चांस नहीं भी करती हैं तो अब हनुमंतु की हेल्प करने के लिए श्री है वहां पर, जो कि रात में उसकी पावर्स को एक्टिव रखने के लिए कोई सूट बना सकता है, जैसे कि वो माइकल के लिए बनाता था, बट शायद उस सब की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। तो लास्ट में रुद्रमणि के टूटने का सबसे ज्यादा गम एक ही बंदे को हुआ, नहीं हनुमंतु को नहीं, विभीषण को। आंखें फैल गई अगले की। वैसे बात ही कुछ ऐसी थी, क्योंकि रुद्रमणि जो था वो सिर्फ हनुमंतु के लिए एक पावर सोर्स नहीं था, बल्कि उस मणि की वजह से ही असुर लोग यहाँ नहीं आते थे, क्योंकि फटती थी उनकी, या, या फिर कोई और भी रीजन हो सकता है। लेकिन अब क्योंकि रुद्रमणि टूट चुका है, इसलिए असुरों की औकात भी बढ़ गई और वो आ रहे हैं अब यहाँ, जिनकी आर्मी काफी तगड़ी है और उसमें एक ड्रैगन भी है।
शायद और भी हों, लेकिन दिखी तो एक ही। असुर जो है वो सिर्फ़ पृथ्वी के लिए ही खतरा नहीं है, बल्कि पूरे यूनिवर्स के लिए है। और एक पिक्चर के बाद सीधा अगली फ़िल्म में ही यूनिवर्स लेवल का थ्रेट दिखा देना कितना सही रहेगा, क्योंकि इतनी बड़ी बैटल तो एक क्रॉसओवर मूवी डिजर्व करती है, जहाँ पर और भी सुपर हीरोज हों हनुमंतु के साथ लड़ने के लिए, क्योंकि असुर भी पूरी आर्मी के साथ ही आ रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये इतनी बड़ी बैटल एकदम से सीक्वल में ही दिखा देंगे, बल्कि ये बैटल एक क्रॉसओवर मूवी में ही होगी। बस ये असुरों के लीडर के लिए किसी तगड़े एक्टर को कास्ट कर लें तो मज़ा आ जाए। देखो पिक्चर की एंड में ही सीक्वल का टाइटल रिवील हुआ एंड उसकी रिलीज़ डेट भी, जो कि है 2025 यानी कि अगले ही साल आएगी। अब विभीषण लास्ट में लॉर्ड Hanu-Man से कहता है कि मैंने आपसे जो प्रॉमिस किया था वो तो मैंने पूरा कर दिया, अब आपने जो प्रॉमिस लॉर्ड राम से किया था वो पूरा करने का टाइम आ चुका है। पर वो प्रॉमिस है क्या? तो वो प्रॉमिस है लोगों को प्रोटेक्ट करने का। और वैसे भी सुपर हीरोज यही तो करते हैं। फिर यहाँ असुरों से लड़ने के लिए भी कोई महान शक्ति तो होनी चाहिए ना साथ। वैसे पता नहीं आपने नोटिस किया या नहीं, पर यहाँ कहीं भी लॉर्ड Hanu-Man का चेहरा नहीं दिखाया गया। रीजन सिंपल है, अभी एक्टर को कास्ट ही नहीं किया गया होगा। लेकिन सीक्वल में मेन स्टोरी लॉर्ड Hanu-Man पर फोकस करेगी, हनुमंतु पर नहीं। और अभी ऐसी भी रिपोर्ट्स आई हैं कि रामचरण ने लॉर्ड राम के रोल के लिए ऑडिशन दिया है। ऑडिशन के लिए ना भाई, सीधा कास्ट करो बंदे को यार। लेकिन हाँ, अभी लॉर्ड Hanu-Man को कौन प्ले करेगा ये कंफर्म नहीं है। वैसे इसके अलावा इस यूनिवर्स में अधीरा भी आने वाली है, जिसका टीजर तो काफ़ी टाइम पहले आ गया था, पर अभी उसका कोई अता पता नहीं। हालाँकि मुझे लगा था कि Hanu-Man के बाद अधीरा आएगी और फिर Hanu-Man का सीक्वल, लेकिन अब तो Hanu-Man के सीक्वल पर काम भी स्टार्ट हो गया, पर अधीरा कहाँ है नहीं पता। अब प्रशांत वर्मा ने एक इंटरव्यू में बोला तो है कि अधीरा भी आएगी, Jai Hanu-Man भी आएगी और अभी एक और पिक्चर भी डेवलपमेंट में है महाकाली नाम से, जो कि मुझे लगता है कि एक फीमेल लीड होगी। तो इसके फ्यूचर के लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ, क्योंकि उन्होंने इतना लो बजट होते हुए भी काफ़ी तगड़ी पिक्चर बनाई है, वो भी काफ़ी अच्छे विजुअल्स के साथ। आदि पुरुष वालों, थोड़ी बहुत शर्म तो आई होगी इसे देखकर। अब क्योंकि पहले ही पिक्चर काफ़ी तगड़ी हिट हो गई, चालीस करोड़ पर करीब साढ़े तीन सौ करोड़ कमाए, तो अब इसकी बाकी फ़िल्मों का बजट बढ़ेगा ही, और जब ये लोग चालीस करोड़ में इतना कुछ कर सकते हैं तो सोचो सौ दो सौ करोड़ में क्या क्या कर देंगे। तो हाँ, अब अपकमिंग मूवीज़ का स्केल और बजट सब बढ़ने वाला है। लेकिन कुछ फ़िल्मों का बजट इतना तगड़ा होते हुए भी वो विजुअल्स के मामले में इतनी बेकार क्यों होती हैं, जानने के लिए सामने वाली वीडियो देख लेना। बाय।